नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। दिव्यांगों के लिए एक बड़ी खुशखबरी लेकर हाजिर हो चुके हैं। सरकार की एक बड़ी योजना वर्ष 2023 के अंतर्गत बनाई जा रही है। अब दिव्यांगों को सत्तर हजार रुपये प्रोत्साहन सीधे लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफर किए जाएंगे। देखिए, यह लाभ सभी को नहीं मिलेगा। अब किस योजना के माध्यम से दिव्यांगों को यह लाभ मिलने जा रहा है और किन दिव्यांगों को दिया जाएगा, किन को नहीं दिया जाएगा, संपूर्ण जानकारी डिटेल वाइज में इस वीडियो के माध्यम से आपको मिलने जा रही है। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं और इस योजना से संबंधित सभी जानकारी डिटेल वाइज में स्टेप बाय स्टेप आपको दे देते हैं। देखिए, हम आपको सीधे ही मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा चलाया गया social justice and disabled welfare department के ट्विटर हैंडल पर लेकर आ चुके हैं। ट्विटर के बारे में तो आप सभी जानते ही होंगे। यहाँ पर देखिए, आ, कमेंट किया गया है, बताया गया है, यहाँ पर ट्वीट हो चुका है, दिव्यांगजनों को शिक्षा दिलाने के बेहतर अवसर, सिविल सेवा प्रोत्साहन योजना यहाँ पर बन रही है, मददगार यहाँ पर सरकार बन रही है। अब देखिए, यहाँ पर हम आपको नीचे ले चलते हैं। यहाँ पर आप सभी स्टूडेंट का ये फोटो देख रहे होंगे, इसमें से ये सभी स्टूडेंट दिव्यांगजन हैं। अब यहाँ पर देखिए लिखा है, दिव्यांगजनों को मिल रहा है सिविल सेवा प्रोत्साहन योजना का लाभ। अब लाभ किस प्रकार से मिलेगा, देखिए यहाँ पर बताया गया है, समझा गया है, पहले पॉइंट में दिया गया है कि सिविल सेवा परीक्षा में विभिन्न स्तरों पर सफल होने पर मिलती है सहायता राशि। पहले में बताया गया है, प्रारंभिक परीक्षा में उत्तीर्ण होने पर लाभार्थियों को बीस हजार रुपये का प्रोत्साहन दिया जाएगा। बात करते हैं दूसरे पॉइंट में, मुख्य परीक्षा में उत्तीर्ण होने पर तीस हजार रुपये लाभार्थियों को दिए जाएंगे। उसके बाद अगले पॉइंट में देखिए, अंतिम चयन होने पर दी जाती है बीस हजार रुपये की राशि। तो यहाँ पर फिर लास्ट में देखिएगा, अब यहाँ पर लिखा है अब तक उन्नीस प्रतिभावान दिव्यांग प्रतिभागी को यहाँ पर लाभ दिया गया है, उनको लाभान्वित लाभान्वित किया गया है। अब देखिए, यदि आप दोस्तों देखेंगे, जोड़ेंगे बीस हजार, देखिए बीस हजार प्लस तीस हजार प्लस, और उसके बाद यहाँ पर नीचे देखिए, देखिए सबसे पहले आपको बीस हजार देखिए, फिर तीस हजार है और फिर यहाँ पर बीस हजार है, यानी कि टोटल हो जाते हैं सत्तर हजार रुपये। ये सत्तर हजार रुपये प्रोत्साहन राशि लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफर सीधे कर दिए जाते हैं। मध्य प्रदेश राज्य के अधीन आने वाले जितने भी दिव्यांगजन हैं और वह सिविल सेवा, का तैयारी कर रहे हैं तो उन्हें यहाँ पर प्रोत्साहन योजना का लाभ यहाँ पर सरकार देने जा रही है। तो देखिए यहाँ पर आपको मालूम हो चुका है कि यह लाभ किस किस प्रकार से आपको मिलने वाला है और किन दिव्यांगजनों को दिया जाएगा, किस राज्य में सरकार देने का यहाँ पर प्लान बना रही है। देखिए यदि हम आपको नीचे ले चलेंगे तो यहाँ पर आप ये देखिए जो यह ट्वीट किया गया था यह सात अप्रैल 2023 बारह बजकर चवालीस पी एम का है, यानी कि यहाँ पर आप टाइम भी देख सकते हैं और किस तारीख में यह newupdate की गई है। तो यहाँ पर आप जानकारी देख रहे हैं, स्वयं भी देख सकते हैं। ये आप सभी व्यक्तियों के लिए, दिव्यांगजनों के लिए latest news है, एक ताज़ा अपडेट है। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।